मेरे गांव में मैं सोलार पर काम कर रही हूँ। सोलार प्लांट फिट करी, ग्राम panchayat building, anganwadi building, school, RO plant, गांव में के पूरे स्ट्रीट लाइट और ऐसे पूरे गांव में भी घर घरों को सोलार कलेक्शन दे दी है। पहले पूरा लकड़ी लाके चूल्हा करते थे महिला, अब मेरे को महिला पूरे आके बोले अपने को लकड़ी भी नहीं मिल रही है, अपन कैसा पकाना करना है, हमारे को बहुत कठिन जा रहा है बोल के मेरे पास आए हमारे गांव के महिला। तो एक ग्राम सभा बिठाए है महिला की, तो अपन ऐसे पैसे अपने पास थोड़े हैं, उसका सोलार घर घर को करेंगे, सोलार करेंगे और गैस, गोबर गैस भी दिलाएंगे। तो गोबर गैस के लिए घर को कलेक्शन दे दिया है घर घर को। अब गोबर धन हमारे गांव में पूरे गाय भैंसा बैला है ना, वो गोबर भी है अपने को। वो गोबर डालने के वो दस आठ जना का पूरा खाना पकाते हैं। उसका हम घर घर को गीला कचरा का भी वर्मी कंपोस्ट बनते हैं। वर्मी कंपोस्ट से मेरे को तीन साल में सात लाख रुपए आए हैं। उससे पैसे से मैं है सोलार बिठाई है। और गांव में नरेगा काम को भी सब जने हंड्रेड परसेंट जॉब कार्ड है, उन्होंने काम को जाते हैं।
ग्राम पंचायत का काम पिछले पांच टर्म से हम करते आ रहे हैं। ग्राम पंचायतों में सड़क, गली, नाली वगैरह का निर्माण तो पुराने समय से ही चले आ रहे हैं। ग्रामीण लोग जानते भी यही थे और मुखिया से मांग भी यही करते थे कि सड़क बन जाए, राशन कार्ड हो जाए, इंदिरा आवास मिल जाए और वृद्धा पेंशन मिल जाए तो पूरा काम हो गया। लेकिन अभी के युग में वो बात रही नहीं, जैसा कि आप सबों ने देखा है। आज इस सेमिनार में पूरे देश के लोग आए हैं और हर तरह के ज़रूरत को ग्राम पंचायत के द्वारा पूरा किया जा सकता है। हम लोग ग्रीन एंड क्लीन गांव पर काम पिछले पाँच साल से करने का स्टार्ट किया था। किसानों के लिए खास के हम लोगों ने पंचायत से जोड़ने का काम किया था, जो कि किसान समझते थे कि मुझे ग्राम पंचायत से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन ग्राम पंचायत के द्वारा उन्हें सोलर एनर्जी से बोरिंग का काम गांव-गांव में हम लोगों ने लगवाया है। और जो भी गोबर गांव में कलेक्ट हो रहे थे उससे गंदगी फैलती थी और किसान के बच्चे बीमार पड़ते थे, तो उसे गोबर गैस के माध्यम से हम लोगों ने ख़त्म करने का काम किया है। कचरा प्रबंधन में हम लोग जो भी गांव के कच्चे गोबर या किचन का जो भी कच्चा सामान है उसको लेकर वर्मी कंपोस्ट निर्माण कराने का काम किया है और सस्ते दर पर किसानों को गांव में ही खाद हम लोग जैविक खाद उपलब्ध करवा रहे हैं। और खेती से बचाव, जो रासायनिक खाद से खेत खराब होते थे उससे बचाने में काफ़ी उन्हें लाभ मिल रहा है। तो इस तरह से किसानों को भी हम लोग जो प्रधानमंत्री जी बोलते हैं कि आय दुगना करना है, तो उसमें ग्राम पंचायत भी भली भांति सहयोग कर रही है। और किसानों को मनरेगा से भी मवेशी सेट मुर्गी पालन सेट, शुगर सेट वगैरह का भी देकर किसानों को हम लोगों ने जोड़ने का काम किया है। उनको मनरेगा से वृक्षारोपण, पोखर खुदाई का काम बड़े पैमाने पर किया गया है और उससे लाभ छोटे-छोटे किसानों को जो अपने सक्षम नहीं है, अपना धनराशि से काम नहीं कर पाते हैं, उनके लिए सब काम मनरेगा से जोड़कर हम लोगों ने कराने का काम किया है।
प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi जी का सपना है कि हम अपने देश को साफ व स्वच्छ बनाएंगे। इसके लिए हमने अपनी पंचायत में स्वच्छता के लिए विभिन्न प्रकार के जो कार्य किए हैं, उसमें कूड़ा एकत्रित करना, व लोगों को स्वच्छता के लिए जागरूक करना, व इसके लिए हमने गांव में सभी लोगों को कूड़ादान भी वितरित किए हैं। और जैसे कि हमारे जो गोबर का जो इधर उधर लोग फेंकते थे, उसके लिए भी जो सरकार द्वारा योजनाएं चलाई गई है, उसके लिए जैविक खाद का भी लोगों को इंस्ट्रूमेंट दिए गए हैं, जिसकी वजह से वो लोग अब जैविक खाद बना करके अच्छी कमाई भी कर रहे हैं। और एक जो हम कीटनाशक यूज़ करते थे, इसलिए उनका भी जो कम प्रयोग लोग कर रहे हैं और इसकी वजह से जो एक स्वस्थ खेती-बाड़ी लोग कर रहे हैं। और आने वाले समय में हमारी पंचायतें प्रयास करेंगे कि जो स्वच्छता का हमने एक बीड़ा उठाया है, हम अपने प्रदेश को साफ स्वच्छ बना करके पूरे भारत में एक नई जगह देंगे। और हम प्रयास करेंगे कि आने वाले समय में जो प्रधानमंत्री जी का एक सपना है कि हमारा देश साफ स्वच्छ और सुंदर हो, उस दिशा में बढ़ने के लिए हम लोग प्रयासरत है। और आने वाले समय में हमारी पंचायत जो अभी स्टेट लेवल पे क्लीन एंड ग्रीन में प्रथम स्थान पे आई है, हमारा प्रयास रहेगा कि आने वाले समय में हम भी नेशनल अवार्ड लेकर के अपनी पंचायत का नाम आगे ले जाने में पूरी कोशिश करेंगे। और हम प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद करना चाहते हैं कि उन्होंने देश भर की जितनी भी जो पंचायतें यहाँ पे नेशनल अवार्ड के लिए आई थी, हम यहाँ से एक नई ऊर्जा लेकर के जाएंगे और अपने प्रदेश में लोगों को जागरूक करके इस जो नाइन थीम जो हमें दी गई है उसमें हम बढ़ चढ़ के काम करेंगे और इस अभियान को सफल करके हम अपने देश के प्रधानमंत्री जी का जो है सपना पूरा करने का प्रयास करेंगे।
तो ये था हमारा आज का विज्ञान और किसान।